नमस्कार दोस्तो राजन मोनीटर के बिल्कुल नए फ्रेस और इक्साइटेड एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे जियो क्लॉड से कोई भी फोटो को आप डाउनलोड कैसे कर सकते हैं जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने जियो क्लॉड से फोटो को डाउनलोड कैसे करना है इस वीडियो को देखने के बाद आपका पूरा डॉट किलियर हो जाएगा सो हेलो गाइज मेरा नामा राजन आप देख रहा हैं राजन मोनीटर चाइनल को तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से प्लीज रिक्वेस्ट आए हमारे चाइनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए क्योंकि मैं आप लिए रोज इसी तरह के इंपोटेंट टाउपिक से रिलेटेड वीडियो ज लाते रहता हूं तो आपको मैं बता है दुक जियो क्लोड आप से फोटो को डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको सबसे पहले जियो क्लोड आप को आप करना होगा जैसा कि आप यहाँ देख सकता है simply हम home page पे आगा है बहुत सारा आपको अपने phone में photo दिख जाएगा इसके बाद simply यहाँ पे my file लिखा मिल जाएगा simply इस my file पे click किजिएगा जैसे ही इस my file पे click किजिएगा कुछ इस तरह का नया page देखने को मिल जाएगा simply यहाँ पे आपको बहुत सारा file देखने को मिल जाएगा simply यहाँ पे all files पे हम click करते हैं जैसे ही all files पे click करते हैं कुछ इस तरह का interface देखने को मिल जाएगा simply यहाँ पे आपको बहुत सारा photo देखने को मिल जाएगा simply यहाँ पे हम कोई फोटो आपको डाउनलोड करके दिखाते हैं आप भी Jio Cloud आपको इंस्टॉल कीजिएगा तो आपको बहुत सरा फोटो इसमें देखने को मिलेगा simply यहाँ पे हम एक फोटो आपको डाउनलोड करके दिखाते हैं जैसा कि मान लीजे यह फोटो आपको डाउनलोड करना है तो simply यहाँ पे हम आपको साइड में 3 डाउर दिखना होगा simply इस 3 डाउर पे क्लिक करना है जैसे ही इस 3 डाउर पे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का नया पेस देखने को मिल जाएगा बात की जाए इस photo की तो 1.8 MB को देखने को मिल जाएगा और कुछ इस तरह का side में देखने को मिल जाएगा simply यहाँ पे download लिखा मिल जाएगा नीचे में इस download पे आप जैसे ही click कीजिएगा photo download हो रहा है आप थोरा वेट कीजिए simply हम आपको यह photo को गैल्डी में दिखा रहा है माल लीजिए आप इस photo को download करना है तो simply इस पे click करना है जैसे ही इस पे click करते हैं कुछ इस तरह का interface देखने को मिल जाएगा photo की MB की बात की जाए तो 2MB की photo देखने को मिलेगा और side में आपको download का symbol मिल जाएगा simply इस download के symbol पे click करते हैं जैसे ही इस download के symbol पे click करते हैं simply यह photo download हो रहा है आप जैसे कि यहाँ से देख सकते हैं simply हम आपको गैल्डी open करके दिखा रहा है यह photo download हो गया है तो आईए हम गैल्डी को open करते हैं और आपको simply अपने फोन में गैली को open कर लेना है, simply यहाँ पे हम गैली को open कर लिए हैं, जैसा कि आप यहाँ देख साकता है, simply अभी हम आपको जियो कलॉड से दो फोटो को डाउनलोड करके दिखाए थे, तो यहाँ से simply आपको दो फोटो डाउनलोड देखने को मिल जाएगा I hope कि मैंने आपको पूरी details में बता पाया हूँ कि जियो कलॉड आप से आप फोटो को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं, वीडियो अच्छी लगी होगा तो लाइक कीजिएगा, मिलते हैं next वीडियो में, तब तक के लिए जाए हिन्द